Hello people, welcome and welcome back to my channel हर लड़की का most favorite और हर लड़की लिपास एक black top, black one piece या black dress होती ही है but white होनी भी ज़रूरी, आपको ये वीडियो दिखने का पते चल जाएगा So इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ share करने हारी हूँ 3 tops and, मतलब tops and bottoms जो की some unappropriate है, first thing Summers के लिए best है, मुटसे and second, की तीनों चीजें जो भी तीनों मैं top, मतलब जो भी upper wear है वो तीनों white color में होने वाले हैं and third thing, की वो तीनों एक दूसरी से बहुत अलग हैं but बहुत अच्छे से जा रहे हैं white, मतलब white के साथ video बहुत ही अच्छी होने वाली है, मेरे ख्याद में आप लोग को देखने में बहुत अच्छा लगने वाला है and, मेरे ख्याद है, हर लड़की के पास ऐसे 3 tops होने जरूरी है आप कोई से colors में भी ले सकते हो, अगर आपको colors का हो है तो but मैं बहुत हुश हूँ कि मेरे पस 3 हो white में so में को लगते है मेरे पास मेरा favorite color is white क्योंकि मेरे पास white में बहुत सारी शीज़े है और रहे हैं white में कैसी लगते हूँ, आप लोग मुजे बताना मैं white में अच्छी लगती हूँ इसलिए मेरे पास white जादे और आपको उन सारे टॉप्स में से सबसे अच्छा टॉप कौन सा लग रहा है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन बताना और मेरे उपर कौनसे टॉप से ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये बताना और हां जाने से पहले वीडियो को लाइक शेर और सबस्क्राइब करके जाना आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आपना एक प्यारा सा कमेंट भी मेरी वीडियो के नीचे करके जाना और अगर आप लोग कुछ न्यू देखना चाहते हो तो आप वो भी चीज़े कमेंट कर सकते हो मैं उस टॉपिक की ओपर भी जरूर से वीडियो लेकर आउंगी सो विडाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम जादी से वीडियो को श्रू करते हैं ओके सो जो फर्स्ट आउटफिट है वो है ये वाइट कलर की शॉट कुर्ती और उसके साथ में मैं पेयर कर रही हूँ ब्लू कलर का स्ट्रेट फिट जीन्स जो की मिड्रेस है और ये दोनों चीज़े आपस में मुझे बहुत अच्छी लगती है क्योंकि वाइट है उसके साथ डार्क ब्लू अच्छा लगता है और जो कुर्ती है जो शॉट कुर्ती है गर्मियों के लिए बहुत अच्छी है मतलब ये कुर्ती कॉटन की है तो कॉटन के कुर्ती यहां गर्मियों के लिए बहुत अच्छी होती है थोड़ी सी लूस हो जैसे कि यह है इसमें यहाँ पर एक type detail भी दिया हुआ है जो कि मैं open रखना पसंद करती हूँ बट बांद के भी अच्छा लगता है और यह कुर्ती न बहुत प्यारी है इस पर पूरे पे जैसे chicken curry work जैसा किया गया हुआ है बट कुछ different style में बहुत ही जादे see-through वाला नहीं है बट यह open भी मतलब बहुत ही प्यारे डिजाइन है इसका मतलब आप देख सकते हो उसमें कितनी सारी छोटी-छोटी detailing दिखाई गई है इसके collar पे भी जो इसका neck वाला area है वहाँ पे भी इसके hands भी आपके हाथ आधे cover रहेंगे so tanning की भी थोड़ी कम problem होगी गर्मियों के लिए and jeans भी इसके साथ comfortable रखी है मैंने तक कि मतलब हावा पास होती रहे क्योंकि गर्मियों में skinny fit jeans अच्छी नहीं लगती so चलते हैं second outfit पे second outfit है again white जैसे में आपका बता है white तो होगा ही and इस white crop top के साथ मैं pair कर रही हूँ एक blue denim light blue denim ये काफी light है आप ribd भी ले सकते हूँ उसकी जगा पे ribd भी बहुत अच्छा लगेगा and ये भी straight fit है but ये high waist है kurtis are good for college मतलब आपकर अगर college going girl हो आपके लिए kurtis अच्छी है आप kurtis college में पैन सकते हो but कभी बहार जाने के लिए मतलब मैं white में हर चीज दिखा रही हूँ तो मैं सारे types में दिखा रही हूँ so ये एक top है आप friends के साथ outing पे जा रहे हो lunch, dinner, date कहीं भी जा रहे हो so ये चीज हर जगा चल जाती है ये ऐसी चीज है और इस top को आप off shoulder करके बैन सकते हो और इन सारे tops की और मतलब kurti की जिसके भी link मुझे मिलेगी मैं सारे description box में दे दूँगी आप वहाँ से check कर लेना और आपको कुछ भी लेना है तो आप ले सकते हो मेरे को असा लगता है ये तीन चीज आपके पास होनी जरूरी है और ये तीन चीज है जिसको style करने के लिए आपको बहुत जादे महनत भी नहीं करनी पड़ेगी ये तीनों आपस में ही बहुत अच्छे से style होती है और थर्ड है मेरे पास ये जिसको मैं अब skirt के साथ पेर करने वाली हूँ क्योंकि jeans में दो दिखा चुके हैं तो कुछ different भी होना चाहिए है like night parties वगरा के लिए but मैंने देखा है mostly low black और dark dresses या shimmer dresses ही prefer करते है parties के लिए but हम कभी-कभी white भी use कर सकते है so ये उसमें से है जिसे हम ऐसे use कर सकते है और ये काफी different top है आप देख सकते हो मेरे को पता नहीं मैंने ये ना offline लिया था तो मुझे नहीं पता इसके link मिलेगी की नहीं but I will try मिलती है तो मैं attach कर दूँगी आपको इन तो मैं से consider आपको अगली वीडियो में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले see you bye bye